अस्सलाम वालेकुम viewers, this is Shaukat Ali Sukhera and welcome to Study Ping. आज का हमारा टॉपिक है classical conditioning. Classical conditioning learning theory को इवान पावलोव ने पेश किया। रूशियन फिजियोलॉजिस्ट थे। Born September 26, 1849, died February 27, 1936। Classical conditioning theory को 1897 में पेश किया गया और इस थ्योरी को पेश करने पर इवान पावलोव को नोबेल प्राइज़ भी मिला। नोबेल प्राइज़ किस चीज़ में मिला? फिजियोलॉजी में, और ये मिला 1904 में। क्लासिकल कंडीशनिंग को Pavlovian, Pavlovian respondent conditioning, stimulus response learning ये भी कहते हैं क्लासिकल कंडीशनिंग को। क्लासिकल कंडीशनिंग है ये two things occur together, appearance of one thing. जब कोई दो चीजें इकट्ठी रूनुमा होती हैं, किसी एक चीज का, जब कोई एक चीज अपीयर होती है तो फौरन उससे रिलेटेड चीज का माइंड में आता है। ये है theory. A stimulus food is paired with a neutral stimulus bell. Food को किससे पेयर किया हुआ है? बेल से। Neutral stimulus produce response salivation. Salivation मुंह से राल टपकना। That is similar to the previous stimulus food. जैसे फूड से मुंह में राल टपकती थी डॉग के, और इसी तरह बेल से भी राल टपकती है। Stimulus, anything that produce a response in organism. कोई भी चीज हो सकती है जो रिस्पॉन्स पैदा करे किसी ऑर्गेनिज्म में, वो स्टिमुलस है। इवान पावलोव ने डॉग पर एक्सपेरिमेंट किया। ये एक्सपेरिमेंट किया इवान पावलोव ने। इसमें ये है पहले ऑब्जर्वेशन स्क्रीन, ये ट्यूब है जिससे सलाइवा इकट्ठा किया।
इसके बाद ये है कंटेनर, किस चीज़ का? मीट पाउडर का। और ये था वो डिवाइस, ये थी वो डिवाइस जो काउंट करती थी ड्रॉप्स को, जो सलीवा खारिज होता था उनको काउंट करने के लिए ये डिवाइस लगाई गई थी। एक रिवॉल्विंग ड्रम था फॉर रिकॉर्डिंग रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स को रिकॉर्ड करने के लिए ये ड्रम लगाया गया। अब जब उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया तो जब डॉग को फूड की स्मेल आती या जो फूड प्रोवाइड करता था उसको देखता तो ये सेलिवेशन का प्रोसेस शुरू हो जाता। सेलिवेशन मुंह से राल टपकनी शुरू हो जाती थी। तो जो एक्सपेरिमेंट किया इसको राल टपकने को, फूड को किसके साथ जोड़ा? बेल के साथ। फिर क्या किया, कुछ दिन तक पहले बेल बजाई जाती फिर फूड दिया जाता। इस तरह कुछ दिन ये प्रोसेस चलता रहा। तो उसके बाद ये नतीजा निकला कि जब भी बेल बजाई जाती तो डॉग सेलिवेट करना शुरू कर देता। ये था जी इसका एक्सपेरिमेंट। वाटसन ने भी एक्सपेरिमेंट किया ह्यूमन बेबी पे। J B Watson, American psychologist, born January 9, 1878, died September 25, 1958। इन्होंने ये थ्योरी प्रेजेंट की 1920 में। इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया लिटिल एल्बर्ट, जो कि एक 9 माह का बच्चा था। इस एक्सपेरिमेंट उन्होंने क्या किया इस एक्सपेरिमेंट में, एक वाइट रैट जब बच्चे के पास जाता तो बच्चा क्या करता, उससे कोई खौफ नहीं खाता था, उसको देख के खुश होता था। जो एक्सपेरिमेंट किया गया, जब वाइट रैट उसके करीब जाता, जब उसके सामने जाता तो उसको किससे जोड़ दिया, एक स्टील बार, एक स्टील बार से जोड़ दिया जो एक जोरदार आवाज पैदा करता।
इसके बाद क्या हुआ, जब बच्चे के पास वाइट रैट जाता और साथ ही हैमर की ज़ोरदार आवाज़ आती तो वो क्या होता, खौफजदा हो जाता, रोने लग जाता। तो कुछ दिन उन्होंने ऐसे किया, रैट दिया जाता बच्चे को, साथ ही आवाज़ हैमर की प्रोड्यूस की जाती, तो बच्चा इससे खौफ खाने लग गया। जब ये प्रोसीजर हो गया, ड्यूरिंग कंडीशनिंग ये अमल हो गया, आफ्टर कंडीशनिंग क्या हुआ, जब भी बच्चे के सामने वाइट रैट आता तो बच्चा चीखना शुरू हो जाता, फियर खौफ ज़्यादा हो जाता। ये था जी इनका एक्सपेरिमेंट। जो टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल की गई है क्लासिकल कंडीशनिंग में वो है unconditional stimulus, unconditional, unconditioned response, neutral stimulus, condition stimulus और कंडीशन रिस्पॉन्स। इनको हम बारी बारी समझ लेते हैं। फूड को देख के डॉग ने सेलिवेशन शुरू कर दी, नेचुरल अमल है। अनकंडीशनड स्टिमुलस, नेचुरल जो स्टिमुलस था वो फूड है, और जो नेचुरल रिस्पॉन्स था वो सेलिवेशन है। फूड को देख के डॉग राल टपकने लग गया। अब जो अगला किससे जोड़ रहे हैं हम इसको, न्यूट्रल स्टिमुलस है बेल रिंगिंग। जब बेल बजाई जाती तो इसमें जब ये न्यूट्रल स्टिमुलस था तो इसमें कोई रिस्पॉन्स नहीं देता था बेल बजाने से, लेकिन जब इसको जोड़ दिया फूड के साथ, बेल बजाई जाती साथ फूड दिया जाता तो डॉग सेलिवेट करना शुरू हो जाता। और जब ये प्रोसेस मुकम्मल हो गया, कुछ दिनों के बाद क्या किया उन्होंने, अकेली बेल जब बजाई जाती तो डॉग सेलिवेट करना शुरू कर देता। ये है जी इसकी टर्मिनोलॉजी। पहला है अनकंडीशनड स्टिमुलस, ये फूड है जो नेचुरल है स्टिमुलस। अनकंडीशनड रिस्पॉन्स, ये सेलिवेशन है, डॉग का मुंह से राल टपकना। न्यूट्रल स्टिमुलस बेल है, कंडीशनिंग से पहले इसका कोई रिस्पॉन्स नहीं था, जब इसको अटैच किया गया अनकंडीशनल स्टिमुलस के साथ तो ये सेलिवेशन का प्रोसेस हुआ। इसके बाद
और जब ये कंडीशनिंग का प्रोसेस मुकम्मल हो गया तो बेल बजने से ही डॉग सेलिवेशन करना शुरू कर देता है।
ये है जी इसकी terminology. Principle of classical conditioning, इनको आप याद रख सकते हैं A E triple S. A for acquisition. Acquisition क्या है? Stimulus start generating a response. क्या करता है? Generating a response similar to unconditioned response. The time till dog start salivation, वो वक्त जो डॉग ने सेलिवेशन करना शुरू किया किसके साथ? बेल के साथ, ये एक्विजिशन है। कौन सा time? The time till dog start salivation at ring of bell is called acquisition. ये एक्विजिशन है। Extinction, if present conditioned stimulus without unconditioned stimulus multiple times. क्या सिर्फ बेल ही बजाई जाए, खाना ना दिया जाए काफी अरसे तक, कंडीशनड रिस्पॉन्स स्टार्ट डिक्रीजिंग। तो ये क्या होता है? ये अमल जो डॉग में सेलिवेशन का हुआ था ये डिक्रीज, कम होना शुरू हो जाता है और बिल आखिर डिसअपियर हो जाता है। इसकी एग्जांपल है when bell presented without meat salivation start decreasing. तो सेलिवेशन का क्या अमल था? वो डिक्रीज होना शुरू हो गया और बिल आखिर डिसअपियर हो गया। स्पॉन्टेनियस रिकवरी, रिकवरी कैसे है? कंडीशन रिस्पॉन्स एक्सटिंक्ट अर्लियर, वो कंडीशन रिस्पॉन्स जो पहले एक्सटिंक्ट हो गया था रीमर्ज दोबारा आ गया आफ्टर लॉन्ग ब्रेक। ये है जी, उसको दोबारा लाना एक वक्फे के बाद, ये है spontaneous recovery. Stimulus generalization, tendency for a conditioned stimulus to evoke similar responses. Stimulus क्या करेगा? कंडीशन स्टिमुलस सिमिलर रिस्पॉन्सेज देगा। जैसे dog salivate at sound of bell, also same response to stimuli that are similar to condition stimulus. जो इससे मिलते जुलते होंगे उससे भी ये यही रिस्पॉन्स देगा। स्टिमुलस डिस्क्रिमिनेशन क्या है? Differentiate between two, two stimuli, दो स्टिमुलाई के दरमियान फर्क कर सकता है। कैसे? Phone bell and door bell, ये दो मिसालें, अगर फोन बेल बजेगी या डोर बेल बजेगी तो इन दोनों के दरमियान ये फर्क कर सकेगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you very much.